दोस्तों, इसरो के द्वारा बनाया गया chandrayaan 3 Vikram लैंडर 23 तारीख के दिन चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कर लिया है और साथ ही साथ वीडियो और फोटो भी भेजना शुरू कर दिया है। दोस्तों, हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, chandrayaan 3 Vikram लैंडर को ऐसी जगह पर लैंड कराया गया है जहां पर 14 दिन तक अंधेरा रहता है और दोस्तों उस जगह पर कोई भी कंट्री जाने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में दोस्तों हमारा देश नंबर वन पर आ गया है, यानी कि भारत नंबर वन पर चल रहा है chndrayaan मिशन में। हमारा दोस्तों Vikram लैंडर और रोवर दोस्तों चांद की सतह पर चौदह दिन तक रहेगा और चौदह दिन के अंदर दोस्तों सारी जानकारी इसरो को देता रहेगा। जैसे कि दोस्तों क्या चांद पर पानी हो सकता है या फिर चांद पर भूकंप भी आता है या फिर नहीं आता है, चांद का वातावरण क्या है, क्या इंसान वहां पर रह सकते हैं या फिर नहीं रह सकते हैं, इन सभी के बारे में दोस्तों chandrayaan 3 सारी जानकारी इसरो कंपनी को भेजता रहेगा। आपको पता होगा तेईस तारीख के दिन chandrayaan 3 जो है Vikram लैंडर चांद के ऊपर soft landing कर चुका था और दोस्तों इसरो को काफ़ी सारी फोटो और वीडियो भी भेजना शुरू कर दिया था। आपको बता दें chandrayaan 3 को लैंड करने के बाद में तीन घंटे बाद रोवर निकल कर बाहर आया था। उसके बाद दोस्तों फोटो वीडियो भेजना शुरू कर दिया था इसरो को। और आपको बता दें अभी हुए हैं तीन दिन, आगे चल के ग्यारह दिन तक और भी रिसर्च करेगा। आगे चलकर क्या-क्या जानकारी हमें मिलेंगी दोस्तों आगे चलकर वीडियो में हम आपको बताते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर देना और वीडियो को भी लाइक कर देना। अब हम आपको बताते हैं chandrayaan 3 का मिशन क्या है। chandrayaan 3 का मिशन ये है दोस्तों, आप सभी को पता होगा chandrayaan 3 का दोस्तों चांद पर जाने का मिशन यही है कि वहां पर दोस्तों सारी चीज़ों के बारे में पता लगाएगा। मतलब कि वहां पर भूकंप आता है तो कितना पॉइंट आता है, या फिर दोस्तों पानी है तो कैसा पानी है, वहां पर बर्फ़ द्वारा पानी मिलेगा, या फिर दोस्तों गड्ढी गुड्ढा वहां पर जो है उन सब के बारे में रिसर्च करके इसरो कंपनी को भेजता रहेगा। तो आगे चलकर दोस्तों देखते हैं कि चांद पर क्या क्या चीज़ें मौजूद हो सकती हैं, सब कुछ दोस्तों आगे चल के चौदह दिन के अंदर हमें पता लग जाएगा। तो बस इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। अगर दोस्तों चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर देना और हो सके तो दोस्तों इस वीडियो को दोस्तों में भी शेयर कर देना। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।